हेलो गाइज, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग बढ़िया होंगे। तो मैं आप लोगों को आज WhatsApp का तीन नया फीचर के बारे में बताऊंगा और हो सकता है शायद इन तीनों फीचर में से किसी एक या दो फीचर आपके WhatsApp के अंदर आ गया है और आपको अभी तक इन फीचर के बारे में नहीं पता। तो वो तीनों कौन सा फीचर है और किस तरीके से काम करते हैं, मैं आप लोगों को सब कुछ दिखाऊंगा इस वीडियो में। सो वीडियो को आप लोग देखते रहिए एंड तक और चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से करिए चैनल को सब्सक्राइब। तो मैं पहले ओपन करता हूँ WhatsApp। WhatsApp ओपन करने के बाद हम जब भी किसी के पास कोई भी फ़ोटो या वीडियो को फॉरवर्ड करके सेंड करना चाहेंगे तो हमें यहाँ पे एक नया ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा ऐड ए मैसेज का, जो हमें पहले देखने के लिए नहीं मिलता था। लेकिन अभी से हमें किसी के पास कोई भी फ़ोटो या वीडियो को फॉरवर्ड करके सेंड करने पर ऐड ए मैसेज का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा और यहाँ पे हम फ़ोटो या वीडियो के साथ कुछ लिख के सेंड कर सकते हैं कुछ इस तरह। तो ये है गाइस पहला फीचर। अब बात करते हैं सेकंड फीचर क्या है। तो आप लोगों को पता होगा, मैं कुछ दिन पहले आप लोगों को कहा था कि WhatsApp के अंदर चैट ट्रांसफ़र का फीचर आने वाला है, लेकिन फाइनली गाइस WhatsApp के अंदर चैट ट्रांसफ़र का जो फीचर है वो आ चुका है। यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो चैट ट्रांसफ़र का फीचर रोल्ड आउट हो चुका है। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि चैट ट्रांसफ़र का फीचर हमें कहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। इसके लिए हमें ओपन करना होगा WhatsApp, उसके बाद थ्री डॉट पे टैप करके जाना होगा सेटिंग्स में, देन क्लिक करना होगा चैट्स के ऊपर, फिर हमें जाना होगा एकदम नीचे। नीचे हमें यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा चैट ट्रांसफ़र का ऑप्शन। और ये जो WhatsApp के अंदर चैट ट्रांसफ़र का फीचर है वो तो बैड लक गाइस मेरे को नहीं मिला।
मेरी किस्मत ही खराब है।
अगर आप एक WhatsApp बीटा टेस्टर हो तो आप आपके फ़ोन में WhatsApp को अपडेट करके देखिए आपके WhatsApp के अंदर चैट ट्रांसफ़र का फीचर मिलता है या फिर नहीं। तो यह था सेकंड फीचर। अब बात करते हैं आज का लास्ट यानी थर्ड फीचर क्या है। तो थर्ड फीचर का नाम है गिफ ऑटो प्ले। मैं जाता हूँ किसी एक चार्ट के अंदर, जाने के बाद मैं यहाँ से किसी भी एक गिफ्ट को सिलेक्ट करके करता हूँ सेंड। सेंड करने के बाद आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो गिफ्ट जो है वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली प्ले हो रहा है। पहले हमें WhatsApp गिफ्ट को प्ले करने के लिए क्लिक करना होता था, लेकिन अभी से हमें गिफ्ट के ऊपर क्लिक करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे ऑटोमेटिकली प्ले हो रहा है स्टिकर के जैसा। और ये जो WhatsApp के अंदर गिफ्ट ऑटो प्ले का फीचर है वो हो सकता है आपके WhatsApp के अंदर पहले आ गया है। आप आपके फ़ोन में WhatsApp को चेक करके देखिए आपके WhatsApp के अंदर गिफ्ट ऑटो प्ले का फीचर मिला है या फिर नहीं। सो, यही था गाइज WhatsApp का तीन नया फीचर। आप आपके फ़ोन में WhatsApp को अपडेट करके देखिए आपके WhatsApp के अंदर इन तीनों फीचर मिलता है या फिर नहीं। अगर आपके WhatsApp के अंदर इन तीनों फीचर नहीं मिलता है तो आपको इन तीनों फीचर पाने के लिए और कुछ ही दिन वेट करना होगा। तो मैं मिलता हूँ किसी अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।